नमस्कार अनन्तियात्रा के ओसो दर्सन में आपका सौगत है मैं डॉक्टर विचेदीचित मेरा विवादन स्विकार कीजी ओसो से किसी ने पूछा कि हम सभी सुखी रहना क्यों नहीं चायते हम अमेसा दुख को क्यों चुनाओ करते हैं या हमारे जीवन में इतना दुख क्य क्यों है इस पर उन्होंने क्या कहा पूरी जानकारी सुनने से पहले मैं आपसे आग्रह करूंगा कि अन्तियात्रा चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजे और हां नोटिफिकेशन बेल पर आल को क्लिक कर दीजे ताकि हर नया वीडियो आपको सबसे पहले और लगातार प्र प्रस्ण कुछ इस तरह है ऐसा होता है कि हम अक्सर दुखी रहना ही चुनते हैं आखिर क्यों इस पर उसों कहते हैं ये मनुस की समस्याओं में सबसे क्लिस्ट समस्या है इसे गहरे में सोचना होगा और यह किताबी बात नहीं है इसका संबन आप से हर व्यक्ति इसी तरह का व्यवहार कर रहा है हमेशा गलत ही चुनता है हमेशा उदास रहता है अवसास से भरा हुआ रहता है दुखी रहने का व्यवहार करता है इसके पीछे बहुत गहरे कारण और हाँ कारण है ऐसे जो बताए नहीं जा सकते हैं फिर भी इनको समझना होगा पहली बात व्यक्ति की परवरिस उसके जीवन में बहुत महत्पूर भूमका निवाती है अगर आप दुखी हैं तो उससे आपको कुछ मिलता है अगर आप प्रसन हैं तो आप क्या कुछ खोते हैं सुरुवात में भी एक सचेद बच्चा इस अंतर को समझने लगता है वह जब भी दुखी होता है हर व्यक्ति उससे सहानभूती जतलाता है उससे सहानभूती मिलती है हर व्यक्ति उससे प्रेम पूर्ण धंग से बात करता है उससे प्रेम पूरवक वरताओ करता है और इससे भी अधिक वह जब उदास होता है हर व्यक्ति उसकी ओर ध्यान देता है उससे सभी का ध्यान मिलता है और वह ध्यान एंकार की खुराक है क्योंकि यूँ कहें यह एक नसा है यह आपको बल देता है और आप सोचते हैं कि आप कुछ भी हो तभी अपनी ओर ध्याना करसित करने की इतनी आवसकता है इतनी प्रबल एक्छा रहती है अगर हर विक्ति आपको देख रहा है आप बड़े हो जाते हैं अगर आपकी ओर कोई ध्यान नहीं देता आपको लगता है जैसे आप है ही नहीं आप इस धर्दी पर ही नहीं आप ना कुछ हो गए लोगों का आपकी ओर ध्यान देने का अर्थ खतम हो गया वे आपकी ओर ध्यान नहीं दे रहे हैं एंकार रिस्तों में जीता है जितने अधिक लोग आपकी ओर ध्यान देंगे उतना आपका एंकार बढ़ेगा अगर कोई आपकी ओर नहीं देखता तो एंकार विसर्जित हो जाता है अगर कोई आपको भूल गया है तो एंकार कैसे जीएगा तो आपको कैसा लगेगा कि आप हैं तभी तो समाच, संस्थाओं, कलब, इत्यादी की ज़रत होती है कलब पूरे विस्व में मौजूद है चाहे रोटरी कलब हो, लॉइंस कलब हो, मैसोनिक कलब हो, लाखों कलब हैं, लाखों ग्रोप हैं, सोसाइटी हैं कलब केवल इसलिए हैं, कि इन व्यक्तियों की और कभी ध्यान न जा सके, तो उनको ध्यान दिलाने के एक रास्ते हैं, एक स्थान है किसी देश का रास्पती होना तो संभू नहीं है, हाँ, कॉर्परेशन का मेयर तो हुआ ही जा सकता है और फिर Lions Club का President तो होना बहुत आसान है, तब विसे समू आपकी ओर ध्यान देता है आप बड़े महान हो जाती है, बिना कुछ किए, बिना कुछ भी किए, और बिना कुछ समझे, बिना कुछ करे फिर भी वे सोचते हैं, कि वे कुछ हैं, President बदलते रहते हैं आज ये प्रेसिडेंट, कल वो प्रेसिडेंट, कल परसों कोई और प्रेसिडेंट, उनके मन में लालसा रहती है कि मैं प्रेसिडेंट हूँ एक इस वर्स, दूसरा अगले वर्स, हर एक को ध्यान मिलता रहता है यह एक परस्पर व्यवस्ता है और यह कोई महान महसूस कराता हो ऐसा भी नहीं लेकिन व्यक्ति स्वेम अपने आपको महान महसूस करने लगता है सुरू में ही बच्चा यह चालाकी समझ जाता है और यह चालाकी है दुखी दिखो तो साहन भूती मिलेगी बीमार दिखोगे तो तुम महान बन जाओगे एक बीमार बच्चा ताना साही दिखाता है पूरा परिवार उसकी बात मानता है वह जो भी कह रहा है जो भी कर रहा है वो सब नियम है, जब वा परसन होता है, तो उसकी कोई नहीं सुनता, जब वा सुस्त होता है, तो उसकी और कोई ध्यान नहीं देता, जब वा विलकुल ठीक है, कोई उसकी और ध्यान नहीं दे रहा, तो सुरू से ही हम दुखी, उदास, निरासावादी, इस तरह की जीवन का अंदकार में छोर को चुन लेते हैं जो एक हमारे जीवन का अंग बन जाती है तो मित्रों आज की कहानी बस इतने ही इसको आप शेर कीजिए लाइक कीजिए और हाँ चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा इसी के साथ डॉक्टर विजय दीक्षित को आग्यां दीजिए धन्यवाद